आज हम एक ऐसे कानून के बारे में डिस्कस कर रहे हैं जिसे आप कह सकते हैं कि हिंदुस्तान का सबसे खतरनाक कानून है कि आपको पता है कि रेलवे और डिफिन्स के बाद विंदुस्तान में वैसी कौन सी सस्था है जिसके पास सबसे ज़्यादा जमीन है मतलब ये कि जमीन पे सबसे ज़्यादा कबजा है रेलवे और डिफिन्स के बाद उसका नाम है वक्फ वक्फ उस जमीन को कहते हैं जिसे अ अल्ला के नाम सुपूर्द कर दिया जाता और सबसे इंट्रेस्टिंग यह कहें कि सबसे शर्मनाग बात एक सेकुलर देश के अंदर ये है कि उसके लिए हिंदुस्तान में एक ऐसा खतरनाक कानून है कि जिसमें साथ आठ मुस्लिम लोग ये तैकर देते हैं कि जिस जमीन पे वो उंगली रख दें चाहे वो मंदिर हो चाहे वो आपका घर हो चाहे आपका वो बगीचा हो कोई भी जमीन जिसके उपर वो उंगली रख दे और ये कह दे कि ये वक्त की जमीन है तो आप नाक रगल रह जाईएगा और उस जमीन को आप बचा नहीं पाईएगा और इस खतरनाक कानून के उपर आज चचा करने के लिए हमारे साथ सुप्रिम कोट के लॉयर असुनी उपाध्याजी है बड़ा खतरनाक कानून है आपने सही कि आप इसे सुप्रिम कोट लेकर के कहे पहले इस कान मनेश जी यह कानून भारत का नहीं बलकि दुनिया का सबसे खतरनाक कानून है ऐसा कानून हो सकता अरब में बना हो जहां पर डेमोक्रेसी नहीं है लेकिन अमेरिका, सिंगापूर, फ्रांस, चाइना, कॉरिया, जापान, ऐसे कई देशों को मैंने कानून को पढ़ा क्या ऐ कानून कांवरेस ने बनाया था उननीज सो पंचानवे में rakit 1991 से जो 9 996 तक कांवरेस की सरकार थी उसने बड़े खतरना कानून बनाए एक के बाद एक के बाद है उस समय आपको याद है आयोद्या वाला अंदोलन पूरा पीक पे था उसके बाद 1991 में कांग्रेस ने पहला कानून बनाया प्लेसेजाब औरसी पैक्ट और ये कहा कि आयोध्या का मामला तो कोट सहल होगा बाकी काशी मतुरा और भद्रकाली बाकी और जो भारत में और भी मंदिर है जिन पर अवाज कबजा किया था मुगलोटे उसका मैटर कोट में जाए गए नहीं और कोट में अगर चला भी गया तो वहीं डिस्मिस हो जाएगा खतम हो जाएगा मतलब हिंदूओं के लिए जैन के लिए कांग्रेस ने 1991 में कानून बनाके उनका कोट का दर्वाज़े बंद कर दिया यह हुआ और 1992 में लुशा ना माइनाटी को डिफाइन किया ना माइनाटी को इंतिफाय करने की गाइडलाइन बनाया और मा माइनाटी कमिशन एक्ट बनावाठी इनol Argnes ounce section इसका 14 है जिसमें उन्हों वक्त बोर्ड बनाया वक्त बोर्ड क्या कहता है जरा मैं आपको सामने ये कानून पढ़के बताता हूँ section 14 देखिए composition आप बोर्ड है Muslim Member of Parliament यानि बोर्ड का जो Member होगा MP Member of Parliament लेकिन वो भी Muslim होगा Muslim Member of Legislative यानि एक MLA, Muslim MLA इसका Member होगा एक Muslim Advocate इसका Member होगा एक मुतवली जो मस्जिद में नमाज करवाते हैं वो इसका Member होगा एक Muslim Scholar इसका Member होगा एक CIA या जो सुनी Ideology का एक Muslim होगा और एक Muslim Town Planner होगा और एक Muslim IIS Officer होगा तो मतलब MLA भी मुसल्मान MP भी मुसल्मान Advocate भी मुसल्मान Town Planner मुसल्मान IIS या जो PCS अधिकारी होगा सरकार की तरफ से वो भी मुसल्मान मुतवली भी मुसल्मान Muslim Scholar भी मुसल्मान तो ये साथ जो Muslims हैं इस Board के Member वो जहां जिस जमीन पे उंगली रख देंगे वहां आप कोट नहीं जाएंगे इनके उंगली रखने के खिलाख उदाराण के लिए हम आपके आफिस में बैठे हुए यहां पे वर्क बोर्ड आके बोले कि यह जो वर्क बोर्ड है उसकी नोटिस में जा के अपनी दरखास करेंगे जिसने आपको नोटिस दियाए यानि उसी बोर्ड में मतलब यह लोग नोटिस भी देंगे हां और सुनवाई भी वही करेंगे वही नोटिस देने वाले हैं वही वक्कील हैं वही जज हैं वही थानेदार वही सिपाही और यह कानूर यह कांग्रेश पार्टी ने उस समय 1995 में बनाया को जो साथ मीबर का वह बोर्ण है जिसके साथ के साथो सदसे मुस्लिम है वह आपको नोटिस देंगे यह आपका खर है यह आपका ँपके अगर आपको कोई धिकत है आप उनकी बात को वह आपकी बात नहीं मान रहे तो आप को दिस्टिक कोट नहीं जा सकते आपको ट्रैबुनल में जाना है अब आप नोइडा में बैठे हुए आपके घर पर उन्होंने कह दिया आपका वक्पप मैटर है नोइडा कि आपको ट्रैबुनल में जाना है तो मेरत मुझदफः नगरवाला लखनवाला जाए जाए गोरफपूर गाजीपूर वाला भी चंदोली वाला भी अपनी जमीन बचाने के लिए मुझे जो मेरी जमीन है मुझे बगल के कोट में जाने नहीं दिया जा रहा है मुझे 500 किलमेटर की यत्रा कराई जा रही है और सिंपल एक बिना किसी अच्छा उसको यह भी कारण भी यह कुछ हमारे पास है कुछ कुछ नहीं सिंपल कहना भई यह जमीन हमारी है खतम बात हुऑ चूछोन तो इसे विबस्था में तो जो गरीब पंडित होगा पुजारी किसी मंदिर का हो तो किसी मंदिर केंपर के लिए जिसको कुछा है मैं यही तो कह रहा हूं कि मनीश नहीं कुछ नहीं पता जिस दिन जा रहे यह अभी परिशान करते हैं इनको पता है बुला लेंगा इस दिन आउ सुनवाई यह उस दिन बैठेंगे अब आप यहां से जाओ लखनो फिर पलट कि घर आ जो तो आपको ऐसे चक्क्र लगाते रहेंगे यह सिच्वेशन है का मतलब कि जो कान६न होना चाहिए बासमर में का होता थे खो हमको बहु मी कास्ताने को बचाना है तो आप में अगर जैन बासिक यहुदी पारसी movie सब के लिए आपके लिए विवेवश्था दिया होता तो भी समझ में आता है इस बोर्ड में सबके मिंबर होते, एक जैन होता, एक बहुत होता, एक सिख होता, तब भी बासमी में आती है, लेकिन नहीं, मुस्लिम की प्रॉपर्टी इकठा करना है, जो आलेडी जिसके पास खुद भारत में रेलवे और डिफेंस के बाद सबस ज्यादा प्रॉपर्टी ह कि बैठा हुआ है, और उसको आपने याधिकार दे दिया, जहां मन करें, नजूल की जमीने होती है, पुरानी जमीने होती है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जिनके बच्चे नहीं होते हैं, उनकी जमीने पर रहती है, खेत खलिहान होता है, यह जो गोचर वाली जो जहां गा आपका ओफिस, यह हमारा वक्प का है, तो नुएडा की कलेक्टर साब आएंगे, बुल्डोजर लगा, आपको ओफिस कोईंग भाली करो, आपको कामेरा पर साब भार करवा देंगे, यह है इसकी पावर, ऐसी मतलब असीमित पावर देने वाला, मैंने कोई कानून देखा ह नहीं, बस नोटिस देना है, दो महिने के बाद बोले, खाली कर दो, अच्छोप फिर आप सुप्रिम कोट में गय, तो क्या हुआ सुप्रिम कोट में गया, तो मैंटर लगा, आज सुप्रिम कोट में, जस्तिश चंचूर्च साब के सामने लगा था, तो बोले कि यह पारलि रूपए नहीं मिलता एक रूपए नहीं मिलता और करोड़ों रूपए इस बोर्ड के ऊपर खर्च हो रहा है यह जो साथ सदस्य है इनका वेतन भत्ता गाड़ी बंगला इनका आफिस यह तो अपने से करते होंगे ना अपने से नहीं सब सरकारी टेक्स हमारे आपके टेक्स क में बना दिया वह अपना मैंजग यह नहीं यह आप जरा समझे इस बोड में MPA उसकी सेली कहां साति एंस टेक्स पैसे से इस बोड में एए कर टिकेट ट्रेन कर टिकेट जो कुछ उनको मिल रहा है बाकाइदा उनको मंत्री वाली सुविधा में ली हुई है यह तो यह तो सराशर अन्याय है कि आप देखिए मनें हिंदू मंदिरों से लाखो करोरों रुपए सरकार लेती है और ठेंग थमा देती है हिंदू को 4 लाख मैंने तो अपने इस पिटीशन में लिखा हुआ है इस शॉट नोट में भी लिखा है 4 लाख मठ मंदिरों को सरकार ने कबजे में लिया है 4 लाख और 2019 में 1 लाख करोड रुपए सरकार ने लिया था मठ मंदिरों से 2020 में लाख डाउन हो गया तो नहीं मिला 2021 में भी काफी लाख डाउन रहा 2020 का भी आकड़ा आया नहीं है लेकिन 2019 में सरकार ने 4 लाख मंदिरों से एक लाख करोड रुपए लिया, सरकार का मतलब कें सरकार नहीं, साब मिला गए, राज सरकार है, साब मिला गए, तो मैंने इस पिटीशन में कहा कि उसके लिए कोई ऐसी वेवस्था बनाया तो बात समझ में आती है, मुस्लिम्स के लिए वकबोड बनाया, जहां कि मस्जिद मजार दरगास एक रुपए नहीं आता है, तो यह बात समझ में नहीं आ रही है, और वैसे भी फिर अलग-अलग क्यों बनाना, बही एक आप कानून बनादो uniform endowment court. एक कानुना बनादो कि सब के हमारा जो दान होता है, भई वक्प और दान में अंतर क्या है? हिंदू भी fixed or movable इसे डान करते हैं, पैसा डान करते हैं, सोनचादी डान करते हैं, जमीन डान करते हैं, कुछ लोग कार डान करते हैं, नहीं सब दान करते हैं वो इसे ये भी दान करते हैं इनका दान कोई नया दान नहीं है ये खुदा के नाम पे दान करते हैं हिंदू भगवान के नाम पे दान करते हैं कोई भगवान के नाम पे एक भीगे जमीन दे देता है कोई दो भीगे जमीन कोई कमरा बनवाता है कोई प पारसी के लिए ऐसा कानून की रिक्यों, मुस्लिम के ऐसा कानून? और ये सरकार का काम है कि मुसल्मानों की जविन क्या हो नहीं हो उसके लिए आप कानून बनाएंगे? सबसे बड़ी तकलीफ की यही बात है कि इतना मतलब सरकार, पारलियामेंट हो या विधान सभा, कानून जो भी बनाएं, जो मैंने अपनी पेटीशन में बार-बार सुप्रियम कोर्ट से और आज मैंने बहस के दौरान भी कहा था, कानून जेनरल नूटल, रिलिजन नूटल होना चाहिए, इक्वैलिटी बिफोर ला, इक्वैल प्रोटेक्शन आपला, मैंने इसमें पेटीशन में लिखा, कि जब सम्विधान का आटकिल 14 कह रहा है, कि भारत में इक्वैलिटी बिफोर ला है, सब कानून की छटरी सब के लिए एक है, आटकिल 15 कह रहा है, कि आप धर्म के अधार पे भेदभाव नहीं करोगे, आटकिल 16 कहता है, सब को समान अज़र दोगे, आटकिल 21 कहता है, सब को समान राइट टू लाइफ लिवर्टी है, आटकिल 25 कहता है, सब को समान धार्मी का अधिकार है, तो ये एक पटिकुलर के लिए क्यों, मतलब ये हुआ, कि अगर हिंदू और जैन के बीच में कोई धार्मी की विवाद है, किसी जमीन का, तो वो तो कोट में चलेगा, आब इसको समझेए, हिंदू बाउध के बीच में कोई धार्मी की विवाद कोट में चलेगा, लेकिन अगर मुस्लिम के बीच में कि भीच में ,अगर एक मुसलिम है कोई भी हो उनके आदेशों को आपको फालव करना है और उनके पास इतनी पावर है तो SDM, DM को आदेश दे देंगे, इनका घर खाली करा लो, इनका दुकान खाली करा, उनकी जमिन खाली करा लो, इस सब वक्डिकों मतलब इसमें मनमानी चल रहा है, क्या चल रहा है, समझ भी नहीं आ रहा है यह मुझे बताईए, कि यह सरकार मने आप कानून के नजरों में, अगर सब बराबर है, अगर कोई धर्म के नाम पर कोई अपार्थिट हिंदुस्तान में नहीं है, तो यह special privilege देने का काम क्यों? देखें, भारत में तीन कोट है, तीन तरीके जो सम्मिधान में है, एक सुप्रिम कोट पूरे देश के लिए, हाई कोट उस राजजी के लिए, फिट डिस्टिक कोट उस जिले के लिए, यह सिस्टम है और सिविल प्रोसीजर कोट में बहुत साफ साफ लिखा हुआ है, कि सिविल डिस्प्यूट जहां पे सुरू होगा, वो उसी जिले में जाएगा, इस कानून ने उसकी भी धज्या उड़ा दिया, यह कानून कह रहा है, सिविल डिस्प्यूट सुरू होगा जमीन का में, मुकद्मा चलेगा लखनों में, लेकिन मुकद्मा चलेगा लखनों में, लखनों में, त्रीबूल जहां הबैठा हुआ हुआ है, वो राट उयेपर आजिम है वहीं उसका सुट चलेगा, जिसे, ऐअध्या का सुट है तरी छालेगा, कासी का सूट है कासी में चलेगा, लेकिन चले नए नहीं चलेगा, भी यहां चलने हो तो चल गए, लेकिन आप जो नए शुरू होंगे, तो आपको ट्रेवन वाली हुआ जानकारी दी, और आपको बह लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्या है कॉंग्रेस पार्टी के डियने में कि 1991 और 1995 के बीच ये तमाम इस तरह के डिस्क्रिमिनेटरी लॉज पकहदा देश के उपर थोपा गया उसकी वज़ा बहुत ही सिंपल है मुस्लिम वोड बैंक बाबरी स्ट्रक्चर वो जो था उसके गिरने के बाद मुसल्मानों और कट्रपंथियों के उपर जिस तरह का दवाव कॉंग्रेस पार्टी और सरकार के उपर पड़ा आपने एक के बाद एक अनर्गल कानून बनाना सुरू कर दिया कि ताकि मुसलिम नाराज ना हो जाए मुसलिमों को खुश करने के लिए आपने सम्विधान के बेसिक स्ट्रक्चर्स को ही इसको कर सकते हैं कि ताक पे रखके आपने इस देश की राजनीते को पल्यूट करने की कोशिश की है समय बदल रहा है अस्वनी उपाध्याय जैसे संगर स्रील वेक्ति अब कानून की लडाई कोर्ट तक लेकर के जा रहे हैं हम लगतार इस तरह के सवालों को उठाते रहेंगे आप देखते हैं कैपिल टीवी हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद